हेलो चिल्ड्रंस, गुड आफ्टरनून। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब घर में अच्छे हैं। सो चिल्ड्रंस, आज हम स्टार्ट करेंगे क्लास सेकेंड गुलमोहर का हिंदी बुक का चैप्टर वन, अच्छे काम करो, डू गुड डीड्स। तो आज हम इस चैप्टर में देखेंगे कि हमें कौन-कौन से अच्छे काम करने चाहिए, हमें अपनी हैबिट्स को अच्छा बनाने के लिए क्या-क्या करना चाहिए, हमें अपने बिहेवियर को कैसे अच्छा बनाना चाहिए, वो आज हम इस चैप्टर में कंटिन्यू करेंगे। इस चैप्टर में देखेंगे कि हमें कौन-कौन से अच्छे काम करना चाहिए जिससे जो हमारी हैबिट्स है, हमारी जो बिहेवियर है, वो सारे अच्छे अच्छे हो। ओके, तो हम आ, सबसे चिल्ड्रंस मैं आपको बता देती हूँ कि आज हम यहाँ से लेकर यहाँ यहाँ तक ये जो चैप्टर है वो कवर करेंगे, फिर बाकी का हम नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। ओके, सो आज हम देखेंगे, मैंने जो ये ग्रीन कलर का सर्कल बनाया है ना, आज हम इतना को ही कंटिन्यू करेंगे क्योंकि ये आपका फर्स्ट चैप्टर है ना, तो थोड़ा-थोड़ा अच्छे से समझकर हम अपने चैप्टर को कंप्लीट करते जाएंगे। तो चलिए हम बिना टाइम वेस्ट किए अपना जो चैप्टर है वो कंटिन्यू करते हैं और पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे लिखा गया है, सदा सवेरे उठा करो, ध्यान लगाकर पढ़ा करो, दांत साफ नित किया करो, नख मत बढ़ने दिया करो, प्रतिदिन तुम स्नान करो, फिर ईश्वर का ध्यान करो, गुरुजन का सम्मान करो, सभी बच्चे अच्छे काम करो। सो चिल्ड्रंस, अब हमने तो ये रीड कर लिया, अब हम समझते हैं कि हमारे चैप्टर में कहा गया क्या है। ओके, सो हम सबसे पहले यहाँ पे दिया गया है कि सदा सवेरे उठा करो, तो हमें यहाँ पे क्या बोला गया है कि हमें ना, सदा मीन्स होता है हमेशा, रोज़, हमें हमेशा, हमें रोज़ सुबह जल्दी उठना चाहिए और मन लगाकर, ध्यान लगाकर पढ़ाई करना चाहिए, क्योंकि सुबह की जो पढ़ाई होती है वो हमारे लिए बहुत अच्छी होती है। और अगर हम रोज़ सुबह उठकर पढ़ाई करेंगे और बीच में उसे एक बार एनालाइज कर लेंगे तो हमें वो सारी बातें याद रहती है। तो इसलिए बोला गया है कि हमें सुबह जल्दी उठकर मन लगाकर पढ़ाई करना चाहिए। दांत साफ नित किया करो, नख मत बढ़ने दिया करो। अब हमें अपने बॉडी के साथ साथ, अपने आसपास के साथ साथ हमें तो अपने दांत को भी साफ़ रखना चाहिए ना, तो हमें अपने दांत को रोज़ साफ़ करना चाहिए, हमें रोज़ ब्रश करना चाहिए। और यहाँ पे बोला गया है प्रतिदिन तुम स्नान करो, तो प्रतिदिन मतलब होता है रोज़ रोज़। ओके, सॉरी, यहाँ पे बोला गया है नख मत बढ़ने दिया करो। तो जो नख हो मीन्स होता है नाखून, तो हमें क्या करना चाहिए कि अपने नाखून को बढ़ने नहीं देना चाहिए, वो बैड हैबिट होती है। हमें तो गुड हैबिट लेना है ना, तो हमें अपने दांत और नाखून हमेशा साफ रखना चाहिए और हमें अपने नाखून को हर वीकली कट करनी चाहिए ताकि वो बढ़े ना और उसमें वो डर्टी ना हो। ओके, सो अब हम नीचे का एक बार रीड करते हैं। प्रतिदिन तुम स्नान करो फिर ईश्वर का ध्यान करो। और प्रतिदिन मतलब होता है रोज़ रोज़ या फिर प्रतिदिन, प्रतिदिन। तो हमें रोज़ नहाना चाहिए, स्नान करना चाहिए। स्नान करना मीन्स होता है नहाना। तो हमें प्रतिदिन रोज़ रोज़ नहाना चाहिए और सच्चे मन से ईश्वर का ध्यान करना चाहिए, ईश्वर को प्रणाम करना चाहिए। हे ईश्वर, हमें ज्ञान दीजिए, हमें अच्छे बच्चे बनाइए, ये सब हमें ध्यान करना चाहिए और गुरुजन का सम्मान करो। तो हमें अपने से बड़े, हमारे मम्मी, हमारे पापा, हमारे टीचर्स एंड हमारे जो हमसे बड़े हैं, हमें उन सभी को रिस्पेक्ट से देना चाहिए, हम सभी को रिस्पेक्ट देना चाहिए और सभी से रिस्पेक्ट से ही बात करनी चाहिए, सबको आदर देना चाहिए। ओके, सो चिल्ड्रंस, हमने अभी क्या सीखा कि हमें रोज़ सुबह उठकर क्या करना चाहिए, पढ़ाई करना चाहिए, फिर अपने दांत रोज़ साफ़ करना चाहिए और हर वीकली अपने नाखून कट करने चाहिए और प्रतिदिन रोज़ रोज़ हमें नहाना चाहिए और फिर हमें ईश्वर का ध्यान करना चाहिए, ईश्वर को प्रणाम करना चाहिए और हमसे जो बड़े हैं, हमसे जो बड़े व्यक्ति हैं घर में, मम्मी पापा, टीचर्स, हमें सभी की रिस्पेक्ट करनी चाहिए। सो चिल्ड्रंस, आज के लिए इतना ही। आज हमने कहाँ तक कवर किया अपने चैप्टर को? यहाँ तक। आज हमने यहाँ तक अपने चैप्टर को कवर किया एंड जो नीचे का पार्ट है वो हम नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करेंगे। सो चिल्ड्रंस, आज के लिए इतना ही। Thank you and take care.